देखिए, अगर आपके पास कोई सी भी smart Watch है जो एंड्रॉयड मोबाइल से कनेक्ट होती है, अगर आपके पास कोई भी कंपनी की, चाहे वो नॉइस की हो, फायरबॉल्ट की हो या फिर बोट की smart Watch है या दूसरी कोई भी वॉच है, उसमें वाइब्रेट काम नहीं कर रहा है, यानी कि आपके कॉल मैसेजेस आ रहे हैं तो आपकी वॉच वाइब्रेट नहीं हो रही है। तो बेसिक तरीका क्या है, कभी-कभी ये वाइब्रेशन का जो ये है इस तरीके से बंद रहता है तो आपका वाइब्रेट नहीं होता है। तो आपको एक बार ये सिर्फ चेक कर लेना है, ठीक है। अगर ये ऑफ है और फिर भी वाइब्रेट अगर आपकी वॉच नहीं हो रही है तो यहाँ पर आपको एक ही चीज़ करनी पड़ेगी, मैं आपको बताता हूँ। पहले इसे मैं होम कर लेता हूँ और यहाँ से तो आपको देखिए हो सकता है यहाँ पर सॉफ्टवेयर का इशू हो, तो सॉफ्टवेयर का इशू किस तरीके से सही होगा यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, लेकिन हार्डवेयर से रिलेटेड इशू भी होता है तो उसके बारे में मैं एंड में बताऊंगा। तो पहले सॉफ्टवेयर से रिलेटेड इशू के बारे में क्या करना है, आपको सबसे लास्ट में जाना है और यहाँ मोर में सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर जाने के बाद आपको एंड में रीसेट दिखाई देगा, यहाँ से येस करके इसे रीसेट कर लेना है। आप कोई भी वॉच में आपको यही करना पड़ सकता है, आपको रीसेट ही करना पड़ेगा। इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो रीसेट करने से प्रॉब्लम सही हो जाएगी। देखिए, अगर इससे भी आपका वाइब्रेश, वाइब्रेशन ऑन नहीं हो रहा है तो हो सकता है हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, हो सकता है आपकी वॉच में डस्ट चली गई है या फिर वॉच आपकी कहीं पर गिर गई है जिसकी वजह से वाइब्रेशन, वाइब्रेशन का जो सेंसर होता है या वाइब्रेशन का जो सिस्टम होता है वो ख़राब हो गया है। तो इसके लिए अगर आपकी वॉच न्यू है एंड वारंटी में है तो सर्विस सेंटर वाले उसे फ्री में रिपेयर करके दे देंगे। बट अगर आपकी वॉच ओल्ड है, वारंटी में नहीं है, तो आपको इसे रिपेयरर के पास ले जाना पड़ सकता है। शायद वो 200 से 300 या 400 तक भी खर्चा आए तो उसे सही करेगा। तो कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।